अगर आप शिक्षा मित्र हैं, संविदा कर्मी हैं, तो आने वाले समय में लखनऊ की सरजमी पर आर या पार के लिए लड़ने का काम करेंगे। जब मरना ही है तो फिर यहाँ काहे मरेंगे? अरे शहीद होके मरेंगे ना। बहुत से लोग केयर समिति का फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं, पूछ रहे हैं बार बार। मैंने बार बार अपील करी कि शिक्षा मित्र केयर समिति का आप लोग गूगल पर S C S U P dot in डालें। इतना समय हो गया, उसके बावजूद भी लोग लिंक पूछ रहे हैं। कोई दिक्कत नहीं, S C S U P dot in लिखें, वेबसाइट खुल जाएगी, वहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन करें। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो लोग सहयोग कर रहे हैं वो सहयोग गूगल पे पर फ़ोन पे के माध्यम से करें कैंडिडेट को, और उसका स्क्रीनशॉट भी अपलोड करने की व्यवस्था वेबसाइट पर बना दी गई है। उसके बावजूद भी लोग बहुत सारे पूछ रहे हैं कैसे करना है, क्या करना है। तो मैं समझता हूं कि इतनी छोटी सी बात आप लोग नहीं समझ पा रहे हैं तो फिर कैसे बताया जाएगा। तो मित्रों, मेरा आने का उद्देश्य केवल ये था कि आप लोग संयम और धैर्य से काम लें। अवसाद में आकर के बहुत सारी घटनाएं प्रतिदिन हो रही हैं, पता नहीं चल रहा है, कोई एक्सीडेंट से जा रहा है तो कोई हार्ट अटैक से मर रहा है। और जो शशि भूषण सिंह के साथ घटना हुई है, ये इलायची तक नहीं खाते थे और ना इनको कभी कोई समस्या थी, ना कभी बीमार रहते थे। इनको अटैक पड़ा है, मुंह से झाग निकला है साढ़े दस बजे, टेंशन में थे, मैं जान रहा हूँ, मेरी बात होती रहती थी भाई साहब से, और ये घटना घट गई। तो मैं चाहूँगा कि अगर आपको लड़ने का शौक है तो आने वाले समय के लिए, आने वाले समय में लखनऊ की सरजमी पर एक आर पार की लड़ाई होनी चाहिए। और मैं विशेष अपील कर रहा हूं, जितने भी शिक्षा मित्र साथी हमारे हमारी बात को सुन रहे हैं, वो इस बात को कंठस्थ कर लें कि जब तक आप आर या पार की लड़ाई नहीं लड़ेंगे, क्यों? चूंकि मौतें हो रही हैं, मेरा भी नहीं पता कि मेरी मौत कब आए, नहीं पता, आपको भी नहीं पता कि आपके साथ कब कल क्या होगा, आने वाला कल क्या होगा और कल किसकी मृत्यु निश्चित है, कल किसकी मृत्यु निश्चित है नहीं पता। शाम तक ये चीज आ जाएगी निकल कर कि फलाने आदमी नहीं रहे, फला व्यक्ति नहीं रहा। तो जब मरना ही है तो फिर ऐसे नहीं, हाँ, फिर तो आर या पार करके लड़ा जाएगा ना। अब नहीं, अब बर्दाश्त से ऊपर है, अब बर्दाश्त से ऊपर है, क्योंकि एक एक संयम होता है, आदमी कहाँ तक संयम रखे, कहाँ तक संयम रखे, कब तक रखे संयम, संयम रखे। ये रोज होती मौतें, अभी किसी मंत्री विधायक का लड़का मरा होता, मुझे याद है, मुझे नहीं कहना चाहिए, मैं क्षमा चाहता हूं, आदरणीय कौशल किशोर जी सांसद जी हैं, मंत्री भी हैं, इनके पुत्र नशे की लत ने इनके पुत्र को खत्म कर दिया। तब से आदरणीय कौशल किशोर जी एक मुहिम चला रहे हैं प्रदेश और देश में नशा मुक्ति अभियान। क्यों? अपने लड़के की याद में। आखिर आपको अपना लड़का इतना प्यारा था कि जो चला गया। आप कल्पना कीजिए इतने लोग जो मरे हैं। शशि भूषण सिंह जी को ले लीजिए, पिताजी उनके जिंदा हैं, अस्सी साल की उम्र है। अब आप समझिए कि अस्सी साल का के जो पिताजी हैं उनके अपने कंधे पर बच्चे को कैसे उठाए होंगे। कल्पना कीजिए मंत्री जी, कल्पना कीजिए विधायक जी, जितने भी लोग सुन रहे हैं, कल्पना कीजिए कैसे उठाए होंगे अस्सी साल का पिता। लेकिन ना, अपनों का दर्द लोगों को लगता है लेकिन दूसरे का दर्द नहीं समझ में आता है। इसी कोरोना काल में दो सौ से अधिक शिक्षा मित्र मर गए। जब पैसे की बारी आती है तो पैसा नहीं है। जब कहते हैं कि कोर्ट जो डिसाइड करेगा वो मानेंगे, कोर्ट डिसाइड कर देता है, दो महीने पहले की बात है, कोर्ट का ऑर्डर आ चुका है पक्ष में इन लोगों के, किनके जो गरीब हैं, शिक्षा मित्र हैं, संविदा कर्मी हैं। सरकार कह रही नहीं पैसा नहीं देना, हम तो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। अभी यही फैसला सिंगल बेंच का अगर आपके पक्ष में आ जाता तो आप तैयार हो जाते कि नहीं। और मैंने देखा अड़सठ हजार भर्ती हो या उनहत्तर हजार भर्ती हो, सिंगल बेंच का भी अगर फैसला आ गया, आपने उसको तत्काल रातों रात पत्र जारी करके लागू कर दिया कि नहीं हम कोर्ट से जीत गए। लेकिन अगर शिक्षा मित्रों के मामले में या अन्य संविदा कर्मियों के मामले में कोई फैसला आता है, आया है, होमगार्ड के मामले में आया, रसोइयों के मामले में आया, आंगनबाड़ी के मामले में आया।